अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। आप लोगों की दुआ से मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो आज मैं एक नई recipe के साथ आई हूँ और मैं बनाने जा रही हूँ एक नई recipe. तो चलिए मैं बताती हूँ कि मैं क्या बनाने जा रही हूँ। हमने तो चलिए मैं बताती हूँ कि मैं क्या बना रही हूँ नई recipe. तो हमने सोयाबीन को गर्म पानी में डाल दिया था और आधा घंटा पहले चावल को भिगो दिया था। चलिए अब मैं शुरू करती हूँ बनाना, दिखाती हूँ कि मैं क्या बनाने जा रही हूँ। तो हमने तेल ले लिया, इस तेल में डाल दूँगी वन टीस्पून के करीब ज़ीरा और एक तेज़पत्ता और बड़ी इलायची और दो छोटी इलायची डाल दूँगी। उसके बाद एक दो टुकड़ा दालचीनी का डाल दूँगी। उसके बाद अब मैं लौंग डाल दूँगी दो, और हमने फाइन चॉप कर लिया है प्याज, वो प्याज डाल दूँगी। ये हमने एक प्याज डाला, उसके बाद इसको ब्राउन कर लूँगी। तो ये ब्राउन हो चुका है। अब इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट डाल दूँगी और उसके बाद इसे अच्छे से भून लूँगी। तो ये भून चुका है अच्छे से लहसुन अदरक का पेस्ट। अब मैं इसमें टमाटर डाल दूँगी और इसे भी अच्छे से पका लूँगी। इसी बीच में नमक डाल दूँगी। नमक मैं अभी मैं ज़्यादा नहीं डालूँगी। उसके बाद मैं पाँच से छः हरी मिर्च डाल दूँगी। इसको डाल के अच्छे से भून लूँगी। तो हमने दस मिनट पहले डाला था सोयाबीन को गर्म पानी में। अब मैं सारे पानी को निकाल लूँगी सोयाबीन से और इसे अच्छे से निचोड़ दूँगी। तो ये हमने सारे तो हमने सारे सोयाबीन का पानी निकाल दिया। अब मैं मसाले को देख लेती हूँ। इसमें डाल दूँगी लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच और आधा चम्मच से भी कम डालूँगी हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और ये सारे को अच्छे से मिला लूँगी। अब मसाले को मैं भून लूँगी। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके और शेयर ज़रूर करिएगा। और मेरा वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा। तो अब मैं इसमें डाल दूँगी गरम मसाला। तो ये हमने एक चम्मच भर के गरम मसाला डाल दिया और अब मैं इसे अच्छे से मिला लूँगी। तो आप इसी डायरेक्शन में बनाइएगा तो बहुत यम्मी और बहुत लजीज बनेगा। तो ये मसाला भून चुका है, तेल भी साइड से अलग हो चुका है। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी सोयाबीन और सोयाबीन डाल के और मैं इसे अच्छे से भूनूँगी, क्योंकि सोयाबीन डाल के अच्छे से भूनूँगी तब जाके मसाले का टेस्ट सोयाबीन के अंदर ऑब्जर्व होगा। तो ये हमने सारे को चलो अब मैं थोड़ी देर के लिए ढक देती हूँ। तो फिर से मैं वापस से खोलती हूँ। तो सोयाबीन भुन चुका है अच्छे से। अब मैं इसे थोड़ा सा चला लेती हूँ ताकि लगे ना थोड़ा भी। अगर लगा होगा थोड़ा सा भी ना तो इसे चलाने से ना थोड़ा अलग हो जाएगा। तो मैं सारे को अच्छे से चला लेती हूँ। तो ये देखिए, ये इस तरह का भुन के हो चुका है और मसाला भी सोयाबीन में अंदर समा चुका है। अब मैं इसमें डाल दूँगी चावल। तो चावल हमने आधा घंटा पहले भिगो दिया था। अब मैं सारे चावल को डाल के उसके बाद मैं चावल को भूनूँगी और चावल को इतना देर तक भूनिएगा जब तक कि चलाने में आपको हल्का ना लगे। तो मैं अच्छे से चावल को भून लेती हूँ।
तो मेरा चावल भुन चुका है, हल्का भी हो चुका है। अब मैं इसमें डाल दूँगी पानी और पानी आप अपने मुताबिक डालिएगा कि आप थोड़ा वो गीला गीला सा होता है वो बनाना चाहते हैं या एकदम से खिला खिला सा बनाना चाहते हैं, उसी हिसाब से आप पानी डालिएगा। तो मैं पानी डाल दिया। अब मैं इसे दस मिनट के लिए हाई फ्लेम पे पकाऊंगी ढक के। तो ये दस मिनट हो चुका है। अब मैं फ्लेम को कर दूँगी बिल्कुल लो और इसे मैं छोड़ दूँगी थोड़ी देर के लिए पकने के लिए, कम से कम दस से बीस मिनट के लिए। और मैं चला लेती हूँ, उसके बाद मैं इसे छोड़ देती हूँ। तो चलिए मैं फिर से इसे देख लेती हूँ। वाओ, तो ये हो चुका है रेडी। अब मैं इसे नीचे से थोड़ा नीचे का ऊपर कर लेती हूँ, सबको अच्छे से मिला लेती हूँ। तो चावल भी अच्छे से गल चुका है। अब मैं सबको अच्छे से मिला लेती हूँ और उसके बाद मैं तो चलिए अब मैं कर लेती हूँ इसे सर्व। तो मैं ले ली हूँ एक सर्विंग डिश, अब मैं इसे सर्व कर लेती हूँ। तो कैसा लगा मेरा वीडियो आप लोग कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा और आप लोग मेरे वीडियो को लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और आप लोग ऐसे ज़रूर बनाइएगा और बनाने के बाद मुझे कमेंट ज़रूर बताइएगा कि आप लोग का कैसा बना। तो फिर मैं मिलूँगी एक नेक्स्ट recipe के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिए, अपनों का ख्याल रखिए और आप मुझे सपोर्ट करते रहिए। अल्लाह हाफिज़।